नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज के इस वीडियो में हम लोग महादेवी वर्मा जी द्वारा रचित नीलू नामक पाठ के सारांश को पढ़ेंगे, साथ ही साथ इस पाठ से संबंधित कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे तथा इसकी बाद वाली वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित लघुत्तरीय प्रश्न एवं बोधमूलक प्रश्न तथा भाषा बोध के प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, इस पाठ के सारांश को देखते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, महादेवी वर्मा जी के बहुत सारे संस्मरणों में हमें जीव जंतुओं के प्रति गहरे लगाव और प्रेम की भावना देखने को मिली है। नीलू भी इसी प्रकार की एक रचना है जिसमें उनके हृदय में नीलू के प्रति गहरा प्रेम एवं लगाव देखने को मिलता है। तो इस पाठ में उन्होंने नीलू नामक कुत्ते तथा उसकी माँ लूसी के क्रियाकलापों का बहुत ही सजीव, आकर्षक एवं भावनात्मक वर्णन किया है। नीलू के स्वभाव के बारे में भी उन्होंने बतलाया है कि उसका जो स्वभाव था वो बहुत ही आकर्षक, स्वाभिमानी और अपने स्वामी के प्रति निष्ठावान थी वो। इसके अलावा वे बताती हैं कि उसकी जो वृत्ति थी वह भी बहुत ही परोपकारी और स्वाभाविक थी और इसका चित्रण महादेवी वर्मा जी ने बहुत ही सुंदरता के साथ किया है, बहुत ही चित्रात्मक शैली में किया है। और वे नीलू के बारे में बताती हैं कि नीलू जो है वो, नीलू की जो माँ है वो एक अल्सेशियन प्रजाति की कुतिया है जिसका नाम लूसी है। तो नीलू की माँ का नाम लूसी है और लूसी का जो शरीर है वो बहुत ही हरा, सुंदर एवं आकर्षक था। और लूसी जो है उत्तरायण के लोगों के साथ घुल मिलकर उनकी सहचरी बन गई थी और वहां पर उनके कार्यों को किया करती थी। उस क्षेत्र में केवल एक ही खाद्य पदार्थ की दुकान थी और वहां पर भी जाने के लिए जो रास्ता था वो पगडंडियों के बीच से होकर जाता था और शीतकाल में उस रास्ते पर बर्फ जा, जाती थी। ऐसे समय में लोग क्या करते थे, यदि उन्हें दुकान से कुछ मंगवाना होता था तो वे लूसी के गले में एक कपड़े को बांध देते थे और उसमें सामान की लिस्ट और पैसा दे देते थे। तो लूसू लूसी जो थी वो बर्फ को चीरती हुई दुकान तक पहुंचती और दुकानदार को पर्ची और रुपया देकर सामान ले लेती थी और फिर उसी तरह दौड़ते हुए वापस चली जाती थी। इसी कार्य के दौरान उसकी मुलाकात जो है वो एक भूटिया प्रजाति के कुत्ते के साथ होती है और वहां पर लूसी जो है वो दो बच्चों को जन्म देती है। इनमें से एक की मृत्यु तो ठंड के कारण हो जाती है तथा एक शाम जब वह दुकान से सामान लेकर जा रही होती है तो लकड़बग्घे के हमले के कारण लूसी की भी मृत्यु हो जाती है। और लूसी का जो एक बच्चा बच गया था उसका नाम नीलू रखा जाता है। लेखिका उसे बड़े स्नेह के साथ पालती हैं।
आगे हमें नीलू के स्वभाव और उस आगे हमें नीलू के स्वभाव और उसके शारीरिक सौंदर्य के बारे में बतलाया गया है। महादेवी वर्मा जी बताती हैं हमें कि अल्सेशियन माँ और भूटिया पिता से जन्मे नीलू का शारीरिक सौंदर्य, स्वभाव और चरित्र एकदम ही अनूठा था। उसके भीतर कुत्तों के सामान्य गुणों की अपेक्षा स्वाभिमान और दर्प का भाव ज्यादा था, लेकिन स्वामी के प्रति कर्तव्य निष्ठा की भावना भी अधिक थी। वह लेखिका के जितने भी परिचित से थे सभी से परिचित हो चुकी थी और लेखिका के प्रत्येक कार्य में मदद किया करती थी। उसके भीतर हिंसा और क्रोध के स्थान पर परोपकार की भावना थी। इस बात का पता हमें लेखिका कुछ उदाहरणों के माध्यम से देती हैं, जिसमें वे बताती हैं कि एक बार रोशनदान में गोरैया के द्वारा बनाए गए घोंसले से जब उसके बच्चे उड़ने के प्रयास करते समय गिर जाते हैं, तब उन पशु पक्षियों की रक्षा जो है वो नीलू करती है, उन्हें पुनः घोंसले तक पहुंचाने के लिए काफी व्यग्र रहती है। इसी संदर्भ में वे एक और घटना का उल्लेख करती हैं, जिसमें बताती हैं कि जब लेखिका द्वारा पाले गए खरगोश सुरंग बनाकर दूसरे कंपाउंड में जा निकलते हैं, तब उन पर जंगली बिल्ले ने हमला किया था और उसकी आहट पाते ही नीलू ने उस कंपाउंड में पहुंचकर बिल्ले को भगाया। इसके साथ ही कोई और खरगोश बाहर ना निकले, इस वजह से वह रात भर ठंड में वहीं खड़ा रहा, जिससे वो बीमार पड़ गया। तो यहाँ पर हमें नीलू के हृदय में जो परोपकार की भावना है, प्रेम की भावना है, वह दिखलाई पड़ती है। लेखिका के प्रति भी उसके हृदय में असीम प्रेम था। जब लेखिका की एक बार दुर्घटना हो जाती है और वह घायल होकर अस्पताल में भर्ती रहती हैं, तो नीलू में काफी अधिक व्यग्रता बढ़ गई थी। लेखिका को घर में ना पाकर उसने भूख हड़ताल यानी कि खाना पीना सब छोड़ दिया था। विवश होकर उसे अस्पताल ले जाना पड़ा। लेखिका को देखकर ही वह संतुष्ट हो पाया। उसके बाद हर दूसरे दिन उसका अस्पताल जाकर लेखिका को देखना रूटीन बन गया था, यानी कि वह प्रत्येक दिन लेखिका से मिलने अस्पताल जाया करती थी। और इस तरह चौदह वर्ष का जो जीवन है वो पूरा हुआ और उसके बाद बहुत ही शांत और दृढ़ स्वभाव के कारण बहुत ही स्थिरता के साथ उसकी मृत्यु होती है। तो इस रचना में हम देखते हैं कि महादेवी वर्मा जी ने नीलू के स्वभाव, उसके शारीरिक सौंदर्य का वर्णन किया है। साथ ही साथ यह भी बतलाया है कि वह जो जीव है वो कितना अधिक परोपकारी है और लेखिका के साथ हमेशा उसका संबंध बहुत ही अच्छा रहा। आइए अब इस पाठ से संबंधित हम कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों को देखते हैं। तो सर्वप्रथम बहु बहु वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। तो देखिए, पहला प्रश्न है कि नीलू पाठ हिंदी साहित्य की कौन सी गद्य विधा है? ठीक है, गद्य विधा पूछा गया है। तो देखिए इसके अंदर चार विकल्प हैं। पहला है कहानी, दूसरा है संस्मरण, तीसरा है रेखा चित्र और चौथा है प्रहसन। तो हमने पहले ही पढ़ा कि नीलू जो है वो महादेवी वर्मा जी की संस्मरण रचना से संबंधित है, तो इसकी जो विधा है वो संस्मरण है। ठीक है, इसका सही उत्तर दूसरा विकल्प है। इसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न हम देखते हैं ख नंबर कि नीलू किस प्रजाति का कुत्ता था? विकल्प देखिए, पहला है, पहला है अल्सेशियन, दूसरा है भूटिया, तीसरा है अल्सेशियन, भूटिया, वर्ण संकर और देसी। तो जैसा कि आपको पता है कि लूसी जो थी वो अल्सेशियन प्रजाति से थी और नीलू के जो पिता थे वो भूटिया वर्ण के थे, तो इन दोनों से ही जो है वो नीलू का जन्म हुआ था, इसलिए इनका इसका जो सही उत्तर है वो तीसरा विकल्प है, अल्सेशियन तथा भूटिया वर्ण संकर। क नंबर प्रश्न देखते हैं, महादेवी वर्मा के जन्म मृत्यु की कौन सी तिथि सही है, यानी कि उनका जन्म और उनकी मृत्यु कब हुई थी? तो महादेवी वर्मा जी का जन्म 1907 ईस्वी में तथा मृत्यु उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में हुई थी, 1987, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी ईस्वी। घ नंबर प्रश्न को देखते हैं, लूसी की मृत्यु कैसे हुई? तो आपको पता है लूसी की मृत्यु जो है वो लकड़बग्घे के हमले के कारण हुई थी। इसमें चार विकल्प दिया गया है, पहला ठंड लगने से, दूसरा भूटिये कुत्तों द्वारा मारने से, तीसरा लकड़बग्घे द्वारा और चौथा कजली और बादल के द्वारा। जबकि इसका जो सही उत्तर है वो है लकड़बग्घे के द्वारा। लूसी कौन थी? नीलू की माँ। याद रखिएगा, लूसी नीलू की माँ थी और लूसी की मृत्यु लकड़बग्घे के द्वारा हमला करने से हुई थी। आज की वीडियो में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे तथा इसकी बाद वाली वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न एवं भाषा बोध के प्रश्नों को देखेंगे। तो आप इस और इसके बाद वाली वीडियो को अवश्य देखें ताकि यह पाठ आप पूरी तरीके से समझ पाएं एवं इसके प्रश्न उत्तर को कर पाएं। और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ धन्यवाद।